तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे setting के बारे में। setting एक तरह से एक प्लॉट का हिस्सा होता है और लिटरेरी वर्क के पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। आइए इसको समझते हैं। Setting is the time and location within a story. एक स्टोरी में जो समय और जगह जो होता है उसी को हम लोग setting के नाम से जानते हैं। It is a literary element that is used in a fictional और नॉन फिक्शनल वर्क। ये एक लिटरेरी एलिमेंट है, यानी literature का एक हिस्सा है जो कि यूज़ किया जाता है किसी फिक्शनल या नॉन फिक्शनल वर्क में। फिक्शनल मतलब जो काल्पनिक होता है, जैसे नॉवेल्स वगैरह। This word is related to the world of story, यानी इस शब्द का जो संबंध है वो कहानी से है, कहानी की दुनिया से है। इट्स एलिमेंट इंक्लूड, इसके जो एलिमेंट्स होते हैं उनमें से culture, geography, historical period and hour, यानी ऐतिहासिक समय या कोई जगह या culture. It is considered one of fundamental components of a literary work. ये किसी लिटरेरी वर्क का एक आधारभूत कह सकते हैं, कंपोनेंट है, हिस्सा है, बेसिक हिस्सा है। There are various ways that time and place are indicated by the setting of a literary work. यानी बहुत सारे तरीके हैं जिसके ज़रिए जो है टाइम और प्लेस को बताया जाता है किसी लिटरेरी वर्क में। Time can cover many areas such as the character's time of life. Time का मतलब कुछ भी हो सकता है, जैसे कि कैरेक्टर के लाइफ का टाइम है ना, लाइफ टाइम कितना, वो life span. The time of day यानी कोई दिन का समय, या दोपहर, शाम, सुबह। Time of year in the past, past में कोई साल का कोई समय। प्रेजेंट और फ्यूचर या फिर वर्तमान या भविष्य में। Places also cover a lot of areas such as, place भी बहुत सारे हिस्से को कवर करते हैं, जैसे कि कोई सर्टन बिल्डिंग हो गई, कोई इमारत जिसकी बात की जाती है किसी वर्क में, या अ रूम एक कमरा कह सकते हैं इन अ बिल्डिंग एक इमारत में। कंट्री कोई देश या कोई सिटी या फिर बीच कोई समुद्री किनारा, शहर, कुछ भी हो सकता है। It can change throughout the plot, और इसमें बदलाव भी आते हैं, यानी प्लॉट के दौरान, कहानी के दौरान इसमें चेंजेस भी आते हैं। It also includes geographical location, इसमें कोई भौगोलिक स्थिति भी होती है, क्लाइमेट जलवायु की भी बात हो सकती है, या वेदर या मौसम की बात हो सकती है। There are two types of setting, आमतौर पर देखा जाए तो दो तरह के होते हैं ये। Both have their own purpose, दोनों का ही अपना अपना उद्देश्य है। तो पहला जो है बैकड्रॉप setting. तो बैकड्रॉप setting क्या है? When the plot of a literary work is timeless, जब किसी लिटरेरी वर्क में कोई टाइम का जिक्र ही नहीं होता है, ठीक है, and it is difficult to figure out the time period, और यह काफ़ी मुश्किल होता है कि पता करना कि आखिर किस टाइम पीरियड में हुआ ऐसा। Then there is a backdrop setting, तो माना जाता है कि वहाँ बैकड्रॉप setting है, यानी बैकड्रॉप setting में आपको एग्जैक्ट टाइम का पता नहीं चलेगा। Its main focus is on delivering the lesson. इसका मुख्य उद्देश्य होता है आपको एक अच्छा लेसन, एक अच्छा मोरल जो है आपको सिखाया जाए, बताया जाए। और अक्सर जो फेरी टेल्स सुनाई जाती है, जो आप लोग, जिसको हम लोग कहते हैं दंत कथा, यानी तरह तरह की कहानियाँ जो जिनसे हमें कुछ सीख मिलती है, हैव बैकड्रॉप setting, उनमें इस तरह की setting ही पाई जाती है। उसमें ज-, समय मायने नहीं रखता, उसमें जगह मायने नहीं रखता, उसमें रखता है मायने तो वो एक सबक होता है जो आपको उस कहानी से मिलता है। अब फॉर एग्जांपल आप कछुए और खरगोश की कहानी की बात कर लें तो उसमें आप कभी ये नहीं पूछेंगे कि कहाँ हुआ था वो कंपटीशन या फिर आ, किस समय हुआ था, बस आप उससे एक मोरल लेसन उससे गेन करते हैं और उसी का इम्पोर्टेंस होता है। इंटीग्रल setting जो कि दूसरा टाइप है, when the time and place are very important for a literary work, जब किसी literary work में टाइम और प्लेस को काफ़ी इंपॉर्टेंस दिया जाता है, then there is said to be integral setting, तो माना जाता है कि वहाँ इंटीग्रल setting है। It has direct impact on the story और प्लॉट, इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है, एक प्रत्यक्ष प्रभाव दिखता है कहानी पर। It includes historical works, इसका अक्सर यूज किया जाता है किसी ऐतिहासिक literary वर्क में, हिस्टोरिकल literary वर्क में, in which dates are mentioned, जिसमें समय का भी जिक्र किया जाता है, तारीखों का भी जिक्र होता है। Therefore we can say that, इसीलिए हम कह सकते हैं कि setting plays an important role in a literary work, कि setting का एक महत्वपूर्ण योगदान होता है कोई literary वर्क में, महत्वपूर्ण भूमिका होती है। It gives context to the characters of the work, character होता है उसके कंटेक्स्ट को समझने में आपको हेल्प करता है। अब कंटेक्स्ट शब्द आप यदि नहीं समझते हैं तो रेफरेंस कहा जाता है इसको, आधार, यानी कोई बात कब कही गई, किस दौरान कौन सी घटना घटी, ये मायने रखता है कभी-कभी। It also helps to create the mood, और ये एक ऐसे माहौल को भी पैदा करता है which is also helpful for the readers, जो रीडर्स के लिए इंपॉर्टेंट होती है। जैसे कि आप बात करें a tale of two cities की, जो कि चार्ल्स डिकेंस की वर्क है, आप पढ़ेंगे भी इसको पार्ट थर्ड में, तो उसमें फ्रेंच रिवॉल्यूशन की जो है चर्चा की गई है। तो समझ में आता है क्योंकि आप फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में बहुत कुछ जान रहे हैं, सेवेंटी एटी नाइन में हुआ और उस टाइम में कैसा एक माहौल कैसा था, आप उस चीज़ से रिलेट कर पाएंगे उस स्टोरी को, इसीलिए ये अपने आप में कभी-कभी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। It is impossible to get the meaning completely, कभी-कभी अर्थ को समझना पूरी तरह से मुश्किल होता है, या कह सकते हैं कि ना के बराबर संभव होता है, without knowing the time and place, बिना समय और जगह को जाने। So this was about setting, I hope you get it. आप चाहें तो इसमें आप एग्जाम्पल्स भी कुछ, जैसे कि मैंने आपको a tale of two cities का बताया, आप चाहें तो उसमें एग्जाम्पलीफाई कर सकते हैं लास्ट में, ताकि आपकी लेंथ भी प्रॉपर हो जाए, यदि इतने से आपकी लेंथ पूरी नहीं हो रही है तो। Thanks for watching.